प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंग्लिश के नियमों का use kaise karen। तो आपके सामने सर्वप्रथम एक शब्द प्रस्तुत करते हैं। तो देखिए देखिए आपके सामने एक शब्द है, लिखा है जे ए I L. तो आप इसे क्या पढ़ेंगे? देखिए, इंग्लिश के अभी तक हमने जो भी नियम पढ़े हैं उनका नियम लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जे ए लिखा है तो इसे हम पढ़ेंगे जा, लेकिन आई का उच्चारण हमें पता है ई होता है और एल का उच्चारण ल किया जाता है। तो इसका संपूर्ण उच्चारण, इसका संपूर्ण उच्चारण हो जाएगा जाइल, लेकिन यह गलत है। देखिए हमने क्या देखा कि जे ए का उच्चारण जा किया जाएगा, आई का ई, एल का ल, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होगा जाइल, लेकिन यह अशुद्ध है। ऐसा क्यों? देखिए यह इसलिए अशुद्ध है कि यहाँ पर एक इंग्लिश का नियम लगा हुआ है। तो देखिए वो नियम क्या है? वो नियम है कि यदि किसी शब्द में ए आई दो स्वर हैं, ए आई दो स्वर हैं और किसी शब्द में है तो वहाँ पर ए आई का उच्चारण ए किया जाता है। अगर यदि किसी शब्द में ए आई हो तो वहाँ पर इनका उच्चारण ए किया जाता है। तो इस नियम को यहाँ पर लगाते हैं। तो देखिए क्या होता है। तो जे का उच्चारण हमें पता है जो होगा, लेकिन ai का उच्चारण ए होता है, तो जो में ए की मात्रा लगाते हैं और एल का उच्चारण ल किया जाता है, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होता है जेल। यही हमारा शुद्ध शब्द है। अगर आप इसे जाइल पढ़ते तो गलत हो जाता, जेल पढ़ते शुद्ध हो जाता। आपको यही पढ़ना है। तो ए आई के नियम या ai के नियम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। यह एक नया नियम निकला है, इस नियम के बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। नोट्स आपको बताते हैं। नोट्स में यही है कि जे ए I L को जेल पढ़ा जाता है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.